नमस्कार दोस्तों तो स्वागत है एक बार फिर आपका आल मेनफेक्टरिंग इंडिया में तो दोस्तों आज मैं बताऊंगा आपको लोकल सिलिकॉंस और ओरिजिनल सिलिकॉंस के बारे में 789 सिलिकॉंस और 789 लोकल सिलिकॉंस के बारे में आज कल 789 की कॉंपी भी आने लगी है तो मैं आज बात करूँगा उनी के बारे में तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहली बात दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें तो चलिए स्टार्ट करते हैं सिलिकॉंस के बारे में यह देख सकते हैं यह सिलिकॉंस होती है यह सिलिकॉंस होती है 789 डोक ओरनिंग जो की ओरिजिनल है मैं इसकी आपको पहचान वताऊंगा कि इसमें पहचान क्या होती है और अभी मैं आपको सिलिकोन दिखा देता हूँ और यह देख सकते हैं आप वालकर सिलिकोन जो की काफी अच्छी कमपनी है Korean silicone होती है इसके बाद आता है आपका 789 में local silicone यह देख सकते हैं इस पर glass seal लिखा हुआ होता है यह देख सकते हैं और 789 की copy होता है क्योंकि 789 पर इस पर लिखा हुआ होता है यह Chinese silicone होती है भोसे जो चानकार लोग नहीं होते वो इस silicone को खरीद लेते हैं 789 की original silicone और अभी मैं इसकी पहचान ही बताऊंगा आपको सबसे पहली पहचान होती है इसकी यह देख सकते हैं इस पर MRP और इसका जो भी लिखा हुआ होता है इसका code और इसका barcode बगारा सब लिखा हुआ होता है और यह देख सकते हैं यहाँ पर manufacturing में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा यह देख सकते हैं यह आप यहाँ पर देख सकते हैं यह देखिए यहाँ पर Korea लिखा हुआ नजरा रहा होगा आपको यह देख सकते हैं यह Korea से इंपोर्ट होती है और बहुत से जो जानकार लोग नहीं होते वो इसकी जगह जो भी मैंने 789 आपको दिखाई थी इसको खरीद लेते हैं देखने में फिल्कुल सेमसी लगती है और इसकी एक पहचान और होती है जो यह सब लिखा हुआ होता है यह देख सकते हैं आप इस पे अगर उंगली यहा तो आपको लगेगा जैसे इसके जो अक्षर है वो मतलब जैसे आपने नोट पर देखा होगा जो भी इंडियन करंसी होती है उसको पर आप फेरते हैं तो यह लगता है जैसे उसके उपर गुदा हुआ है तो और इसको आप देख सकते हैं इस पर कोई कुछ नहीं लिखा हो आप देख सकते हैं मैं दिखाता हूँ आपको यह जीपी की सिलिकोन होती है यह लोकल सिलिकोन है यह इसमें क्या होता है कि इसका माल इसी में ही भर दिया जाता है और इसको ज्यादा वेट में बना दिया जाता है तो लोग समझने लगते हैं 789 सिलिकोन होती है तो अब बात बिल आप खरीधते हैं, तो यहий, you can reach between 1 60-1 0 प्रक्रावशट ह wavelengths DR.нозir लोग्तस kods समझदार नहीं होते हैं, जिनको both 789 लिका हुआ है, तो 789 से क्या होता है, कि लोग उस लिकोन को खरीद लेते हैं, और उस लिकोन को टोफाव़ी देख सकते हैं यहां पर यह लिखा हुआ होगा यह देख सकते हैं यहां पर कोरिया से ही इंपोर्ट होती है तो अब इसकी बात करते हैं इसकी जो मार्केटिंग प्राइज होती है अगर अच्छी सिलिकॉन होती है बाकि इसमें मैंने अभी तक लोकल सिलिकॉन देखी नहीं है ना तो इसकी कॉंपी देखी है तो इसकी जो मार्केट में आपको 120-130 रुपे की बहुत ही आराम से मिल जाएगी और अब बताते हैं इनका यूज इनको कहां पर यूज किया जाता है यह जो अभी मैंने वाल्कर की सिलिकॉन है यह पकड़ी हुई है इसका यूज जो है गैप को भरने में यूपी वी सी के जो वर्क होते हैं उनमे सबसे जादा किया जाता है गैप के लिए काफी अच्छा यूज है इसका गैप को में यूज़ करते हैं, और आपका अगर UPVC का वरक है, UPVC में भी उसके आलमुनियम में भी सबसे जादा यूज़ करते हैं और आपका इस ट्रैक्चर में सबसे जादा यूज़ 789 ही होता है, सबसे ज़ादा बिकणे वाला सिलिकॉन 789 होता है, जो की सबसे बेस्ट है और कोरिया से इंपोर्ट होता है सबसे ज़्यादा वर्ल्ड फैमस सिलिकॉन होती है 789, इसके बाद अभी मैं यह सिलिकॉन दिखाता हूँ, इसकी कोई एहमियत नहीं है, लोकल सिलिकॉन है, कहीं से भी ले सकते हैं, अभी कहीं पे भी आपको मिल जाएगी और जो लोग समंधार नहीं होते, जिनको पता नहीं होता, 789, डोकोर्निंग के बारे में वो इसको ले लेते हैं अभी जो इसकी मैंने मार्केट पिराइज बताई थी आपकी 90-110 रुपे की आपको बड़े आराम से मिल जाएगी, तो दोस्तो ये भी जो सिलिकॉन है, वो ही जनरल परपस के लिए होती है, थोड़ा सा बरना होगा, मगर ही काम्याब सिलिकॉन नहीं होती इसका लगाना बिल्कुल रोजट है, बिल्कुल गटिया सिलिकॉन होती है, यानि कि अगर गैप को भरना जाते हैं, उसके मामले में बिल्कुल बेकार, चोटा-मोटा गैप होगा, उसको भर देगी, बाकी कोई यूज नहीं है, और अभी जो मैं सिलिकॉन आपको दिखा रहा था बचेया और देखेया अभी और दीकाहते है, यहां पर देख्याया होती है अगर आपको दो मामले छर सब्सक्राइब के लिए नमिष्कार